नमस्कार आप देख रहे हैं खबर तहकीकात मैं हूँ आपके साथ आईशा एहमन प्रेम प्रसन के तो आपने हजारों किस्से कहानिया सुने होंगे कि किस तरह प्रेमी जोड़े अपने प्रेम को पानी के लिए क्या से क्या कर जाते हैं जिसका कोई अंदाजा भी नहीं लगा सकता आज हम आपको एक ऐसे ही प्रेमी जोड़े के बारे में बताएंगे जिनकी प्रेम कहानी बेहत फिल्मी है केरल में 11 साल पहले एक युखती के लापता होने की रिपोर्ट दर्स कराई गई थी जिसका खुलासा आप जाकर हुआ है कि युफती पड़ोस में ही अपने प्रेमी के घर में छुपकर रह रही थी दरसल यह मामला केरल के पलकक कर के आयलपुर गाउं का है जहां एक परिवार ने 11 साल पहले अपनी लड़की सजीता की गुमशूदी की रिपोर्ट दर्स कराई घरवालों ने लड़की को खुब ढूना मगर उसका कहीं कुछ पता नहीं चला जिसके बाद घरवालों ने उसके मिलने की ही उम्मीद छोड़ दी अब 11 साल बाद इस बात का खुलासा हुआ है कि लापता युफ्ती सजीता इतने सालों से पड़ोस में ही अपने प्रेमी रहमान के साथ रह रही थी हैराने की बात तो यह है कि लड़की के घरवालों को इस बात की बहनक तक नहीं लगी दरसल सजीता अपना घर छोड रहमान के घर आ गई थी और तब ही से दोनों घरवालों को बिना बताए उसके कमरे में रह रहे थे रहमान अक्सर अपने कमरे में रहता था और किसी को अपने कमरे में नहीं जाने देता था और अपने कमरे में ही रहकर खाना पीना करता था हैराने की बात यह है कि रहमान के कमरे में ना तो टॉलेट था और ना ही बातरूम इसी इस्तिथी में सजी था घरवालों के सोने के बाद खिड़की से आना जाना करती थी सालों तक उनकी जिंदगी में ऐसे ही चलती रही चुप चुप कर रहने वाली जिंदगी से रह्मान तंग आ गया और मार्स 2020 को वह अपने घर से लापता हो गया अपने घर से थोड़ी दूर ही किराई के मकान में दोनों साथ रहने लगे रहमान के घरवालों ने भी उसकी गुमशुदी की रिपोर्ट दर्स कराई और एक दिन रहमाईन के भाई ने उसे सडक पर देख लिया और उसे घर चलने को कहा लेकिन रहमान तयार नहीं हुआ रहमान के भाई ने इस बात की सूचना पुलिस को दी जिसके बाद पुलिस रहमान को ठाने ले आई और उसे मुस्ताच की तो रहमान ने बताया कि वे किराई के मकान में रह रहा था और 2010 में लापता हुई सजीता भी उसके साथ रहती है रहमान ने 2010 से लेकारवी तक की सारी बाते पुलिस को बताई कि किस तरह से वहे इतने सालों तक सबसे छुपकर रह रहे थे पुलिस ने सारी जाज करने के बाद और दोनों की बाद सच मानने के बाद अब दोनों को कोट ने पेश किया और कोट ने रहमान और सेजीता को साथ रहने की इजाज़त दे दी और अब दोनों 29 साल की सजीता और 34 साल के रहमान एक साथ किराए के मकान में रहते हैं